हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका हमारे चैनल पर जिसका नाम है प्रत्वी स्टडी पॉइंट जो बच्चे बीटी यूपी बोर्ड से पॉले टेक्निक कर रहे हैं और फिफ समिस्टर के एक्जाम उन्होंने दे दिये हैं तो उनको पता है वह सिख समिस्टर की पढ़ाई जो है यह syllabus की PDF है ठीक है कौन-कौन से subject उन्हें पढ़ने हैं वो subject देख लेंगे वो ठीक है और उन subject की जो detail है वो भी देख लेंगे क्योंकि बच्चों को पता कि जो website पर जो PDF होती है वो पूरी 200 पेज की होती है 200 प्लस होते है बलकि तो वहां combine होता है तो वहां से जो हमने PDF को filter कर देते हैं semester के हिसाब से तो इस PDF में सिर्फ उतने ही page है 25 या 26 page है जो आपके सिर्फ semester 6 semester के subject और उससे related उसमें content है ठीक है बच्चों तो पहला subject जो आप देख रहे हैं industrial engineering है ठीक है यहाँ पर जो है इसका theory और practical के जो external हो marks लिख होते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि industrial engineering में आपका practical होना है practical subject भी आपको पता चल जाएगा दूसरा है metrology and measuring instrument इसमें भी practical होता है तीसरा subject है बच्चों CNC machine and automation इसमें भी practical होता है ठीक है चौथा जो subject है वो elective subject है इनमें से जो है तो आप production branch के लिए tool engineering subject select किया जाता है तो tool engineering आपको पढण है यानि कि total 4 subject है और tool engineering में जो practical है वो नहीं होता है देखिए आप यहां dash लगा हुआ है ठीक है इसके अलावा एक और activity है project work सभी बच्चों को पता है कि third year में last semester में project बनाना होता है और इसके total 100 number होते है ठीक है 40 internal और 60 external तो ये भी एक important activity है क्योंकि resume में भी आप mention करते है कि आपने project क्या बनाया था ठी project की detail है कि जैसे industrial engineering हो गया तो इसमें कौन-कौन से chapter है कौन-कौन से topic है ये मैं पहले भी बता चुका हूँ जब मैंने syllabus की video पहले भी डाली हुई है कि ये इसलिए भी important है क्योंकि जब syllabus update हो गया तो कुछ book ऐसी है उनमें सारी चीजे नहीं मिल पाती है ठीक है उतो बच्चे अलग-अलग book से पढ़ते हैं question bank देखते हैं तो सबसे जरूरी ये है कि आप syllabus के जो point है वो एक-एक देखते रहे हैं कि वो आपके cover हो रहे हैं नहीं क्योंकि जो exam में paper बनता है वो syllabus को reference लेके ही बनता है ठीक है तो syllabus आपका cover होना बहुत जरूरी है तो वो cover होने के लिए आ सेकेंड आगे metrology तो metrology subject आगया उसके बाद इसके chapter की detail आगई उसके बाद जो है इसके नीचे practical मिल जाएंगे ठीक है list of practical तो यह इनमे साब को practical जो है वो college में कराये जाते हैं तो इसी तरीके से बच्चो जो है आप अपने subject का जो है यहां से detail देख सकते हैं PDF आपको अप के लिए नहीं है आप जाएंगे अपने production branch के पर यह आएगा आगे यह सब इस PDF में मिल जाएगा आपको यह tool engineering है बच्चो only for production तो यह आपको मिल जाएगा ठीक है तो इस तरीके से बच्चो आपको जो है यह PDF अपने पास रखनी है अब यह बताते हैं कि यह PDF आपको कैसे मि PDF है वो डाउनलोड हो जाएगी ठीक है तो आपने group में जो आपके college के group बने हुए अपने friends के साथ share कर लेना ताकि सबी बच्चो को syllabus time से पता चल जाए ठीक है बच्चो वीडियो helpful लगी हो तो लाइक कर देना और जो चैनल अपन नए है वो चैनल को subscribe कर लें मिलेंगे next class में नए topic के साथ तब तक पढ़ते रहिए खुश रहिए